तो दोस्तों wwe raw 7 मार्च 2022 को Roman Reigns raw में आएंगे, वो भी डबल टाइटल के साथ। Roman Reigns के एक हाथ में रहेगा wwe चैंपियनशिप और दूसरे हाथ में रहेगा यूनिवर्सल टाइटल। अब अगर Roman Reigns raw में रिटर्न आएंगे तो क्या ब्रॉक लेसनर Roman Reigns के ऊपर अटैक करेंगे? ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। एमएसजी में ब्रॉक लेसनर के मैच को लेकर एक हाइप बना हुआ था दोस्तों, ऐसा हाइप जो कि रेसलमेनिया के टाइम भी नहीं बना हुआ है। सब कोई जानना चाहते थे कि आखिर वो कौन है जो कि ब्रॉक लेसनर को wwe टाइटल के लिए चैलेंज करेगा। सब कोई अलग अलग नाम का अंदाजा लगा रहे थे। कोई कह रहा था कि कॉडी रोड्स रिटर्न आएंगे, कोई कह रहा था कि the fiend return आएंगे, कोई कह रहा था कि बॉबी लेस्ली रिटर्न आएंगे। सब ये जानना चाहते थे कि आखिर वो कौन है जो कि ब्रॉक लेसनर को wwe टाइटल के लिए चैलेंज करेगा और क्या वो ब्रॉक लेसनर को हरा के न्यू wwe चैंपियन बन जाएगा। आखिरकार फैंस का इंतजार हुआ खत्म हुआ, ब्रॉक लेसनर का ओपोनेंट सामने आया। ब्रॉक लेसनर का ओपोनेंट और कोई नहीं निकला बल्कि निकले ऑस्टिन थ्योरी। ऑस्टिन थ्योरी ने एमएसजी में ब्रॉक लेसनर को wwe टाइटल के लिए चैलेंज कर दिया और फिर शुरू हुआ Brock Lesnar versus Austin Theory का मैच wwe टाइटल के लिए। ये मैच काफी ज्यादा छोटा था। इस मैच में ब्रॉक लेसनर ने ऑस्टिन थ्योरी को बहुत मारा। ब्रॉक लेसनर ने ऑस्टिन थ्योरी को तीन चार सुप्लेक्स दिया, उसके बाद दिया एफ फाइव और ऑस्टिन थ्योरी को हरा के इस मैच के विनर बन गए ब्रॉक लेसनर। लेकिन ब्रॉक लेसनर को पता नहीं था कि एमएसजी की तो अभी शुरुआत ही हुई है। जैसे ही ब्रॉक लेसनर ने ऑस्टिन थ्योरी को हरा दिया तभी ब्रॉक लेसनर के ऊपर Roman Reigns और the Usos ने अटैक कर दिया। पहले Roman Reigns ने ब्रॉक लेसनर को स्टील चेयर से, स्टील स्टेप से बहुत मारा और उसके बाद the Usos ने आके ब्रॉक लेसनर के ऊपर अटैक किया। Roman Reigns और the Usos ने ब्रॉक लेसनर को इतना मारा कि ब्रॉक लेसनर के सर से खून निकल गया। और जब Roman Reigns ब्रॉक लेसनर को मारते मारते थक गए तब Roman Reigns ने ब्रॉक लेसनर के बेल्ट को भी ले लिया और तब Roman Reigns ने दोनों टाइटल को अपने हाथ में खड़ा करके दिखाया और ये बता दिया कि रेसलमेनिया 38 में वो ब्रॉक लेसनर को हराएंगे। और उसके बाद पॉल हेमन ने Roman Reigns के मुंह की तरफ माइक किया और Roman Reigns ने कहा ब्रॉक लेसनर एक्नॉलेज मी। ये सब तो ही एमएसजी की बात है। अब बात करते हैं कि Roman Reigns ने इस बारे में क्या रिएक्शन दिया है। एमएसजी के बाद Roman Reigns ने रिएक्ट करते हुए कहा है कि ये तो सिर्फ एक ट्रेलर है, रेसलमेनिया में मैं ब्रॉक लेसनर को इससे भी बहुत बुरी तरीके से मारूंगा और तब ब्रॉक लेसनर रेसलमेनिया 38 में हारने के बाद मुझे एक्नॉलेज करेगा और मानेगा कि मुझसे अच्छा फाइटर wwe में कोई भी नहीं है और मुझे कोई भी नहीं हरा सकता। Roman Reigns के इस स्टेटमेंट के बाद ब्रॉक लेसनर का भी कोई भी बयान सामने नहीं आया है। अब raw में Roman Reigns डबल टाइटल के साथ आएंगे और Roman Reigns से अपना बदला लेने के लिए ब्रॉक लेसनर भी वहां आ सकते हैं। लेकिन हमें उम्मीद है कि monday night raw में Roman Reigns और ब्रॉक लेसनर दोनों हमें देखने को मिलेंगे और शायद दोनों के बीच में ब्रॉल भी हो सकता है। तो दोस्तों आप लोग बताइए कि आप लोग को क्या चाहते हैं कि रेसलमेनिया 38 में कौन जीते, Roman Reigns या ब्रॉक लेसनर? क्या ब्रॉक लेसनर Roman Reigns को हरा के न्यू डबल चैंपियन बन जाए या Roman Reigns ब्रॉक लेसनर को हरा के बन जाए अनडिस्प्यूटेड चैंपियन? आप लोग कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आप लोग किसको सपोर्ट कर रहे हैं, Roman Reigns को या ब्रॉक लेसनर को। और मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.